हेलो एवरीवन, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है मेरे channel Tim Ratan में। फ्रेंड, जब आप अपना एक नया youtube channel बनाते हैं तो आपको अपने नए youtube channel पर एक बहुत ही ज़रूरी सेटिंग को करना होता है, और वो सेटिंग है कि आपको अपने youtube channel का category सेलेक्ट करना होता है। क्योंकि जब तक आप अपने youtube channel का category सेलेक्ट नहीं करेंगे तब तक आपके youtube channel के वीडियो को सही लोगों तक रिकमेंड नहीं किया जाएगा, और अगर आपका वीडियो सही लोगों तक नहीं पहुंचेगा तो आपके वीडियो पे व्यूज नहीं आएंगे और आपका YouTube channel ग्रो भी नहीं हो पाएगा। तो आपको अपने YouTube channel के वीडियो पे व्यूज लाने के लिए, अपने YouTube channel को ग्रो करने के लिए आपको अपने YouTube channel का category सेलेक्ट करना ज़रूरी होता है। तो फ्रेंड, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने YouTube channel का category kaise select कर सकते हैं। तो आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, तो इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक जरूर देखें। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके channel को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको बता दूं कि youtube channel पे category सेलेक्ट करने का दो तरीका है, जिसमें पहला तरीका है कि आपको हर वीडियो में category सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलता है। तो अगर आप जब भी अपने youtube channel पर कोई वीडियो अपलोड करेंगे तो वहां पर भी आपको category सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आपको हर वीडियो में अलग-अलग वीडियो में जाके वहां पर आपको category सेलेक्ट करना होगा। अब आपको एक ऐसा दूसरा तरीके के बारे में बताने वाला हूं जहां पर आपको अपने youtube channel पर बस इस category को एक बार सेलेक्ट करके इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इसके बाद आपको बार-बार हर वीडियो में अपने channel का category सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल में अपने गूगल क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड youtubestudio लिख के सर्च करना है। सर्च करने के बाद यहाँ पर सबसे फर्स्ट में ही ऑप्शन आता है youtubestudio का, तो यहाँ पर आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका youtube channel यहाँ पर इस तरीके से ओपन हो जाता है। इसके बाद यहाँ पर ऊपर के साइड इस थ्री डॉट वाले आइकन पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ से आपको डेस्कटॉप साइट पे सेलेक्ट कर लेना है। अब आपका youtube channel जैसे लैपटॉप या कंप्यूटर में ओपन होता है, सेम उसी तरीके से आपके मोबाइल में यहाँ पर ओपन होने लगेगा। अब यहाँ पर आपके youtube channel में यहाँ पर सबसे नीचे के साइड आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक सेटिंग का आइकन मिलेगा, तो आपको इस सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक करना है। अब इसके बाद यहाँ पर आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर आपको तीसरे नंबर वाले ऑप्शन अपलोड डिफ़ॉल्ट पे यहाँ पर क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पर आपको ऊपर के साइड दूसरे नंबर वाले ऑप्शन एडवांस सेटिंग पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको नीचे के साइड एक ऑप्शन मिल जाता है category का, तो यहाँ पर आपको इस category वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब यहाँ से आपको अपने channel के अकॉर्डिंग यहाँ से category को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि अगर आपका ब्लॉग का channel है तो यहाँ पर आप पीपल एंड ब्लॉग पे सेलेक्ट कर लेंगे। अगर आपका टेक का channel है तो यहाँ पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी सेलेक्ट कर लेंगे। इंटरटेनमेंट का है तो इंटरटेनमेंट सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर बहुत सारे category दिए गए हैं, तो यहाँ पर आप अपने channel के अकॉर्डिंग, यानी कि आप जिस तरह का वीडियो बनाते हैं तो उसी टाइप का category आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। category सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ पर आपको नीचे के साइड एक ऑप्शन मिलता है सेव का, तो बस यहाँ पर आपको सेव पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका जो category है वो आपके YouTube channel में यहाँ पर सेव हो जाता है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर अपने YouTube channel का category सेलेक्ट कर लेना है, ताकि आपको बार-बार हर वीडियो में अपने channel का category सेलेक्ट करने की ज़रूरत ना पड़े। तो उम्मीद करता हूँ आज का ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। तो वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, अपने फ्रेंड एंड फैमिली में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और साथ ही हमारे youtube channel को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में न्यू इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।